नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Indian dish by Dev में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ फिर से एक नई रेसिपी। आज की रेसिपी हम घर में रखी सामग्री से बनाकर तैयार करेंगे और खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। यानी कि आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्पॉन्जी, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मुलायम suji ke rasgulle. तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कढ़ाई में एक कटोरी से दो कप दूध। मैंने यहाँ पे फुल क्रीम वाले दूध का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो सूजी को हल्का सा फ्राई करके भी ले सकते हैं या फिर आप सूजी को इस तरीके से भी बना सकते हैं। जिस कटोरे से हमने दूध लिया है उसी कटोरे से हम यहाँ पे एक कटोरी सूजी लेंगे। मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। ध्यान रहे बारीक वाली सूजी का ही इस्तेमाल करना है इस रेसिपी के लिए। और अगर आपके पास मोटी वाली हो तो आप उसे मिक्सर जार में एक बार पीस ले तो वो बराबर हो जाएगी। अब हमें सूजी को लगातार चलाता रहना है। सूजी बहुत ही जल्दी दूध को सोख लेंगे। आप देख पा रहे होंगे, देखते देखते हमारे जो है सूजी दूध को सोखना चालू हो गई है। इसे सूखने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी सूख जाता है। दो से तीन मिनट में दूध आसानी से सूख जाती है। अब हम यहाँ पे एक चम्मच घी डालेंगे। आप चाहे तो घी को स्किप भी कर सकते हैं। घी डालने से हमारे इसमें ये जो रसगुल्ले बनेंगे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और ये कढ़ाई में चिपकेगी नहीं। ऊपर से घी डालने से इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। अब हमें घी के साथ में फिर से एक बार अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारे मिश्रण अच्छी तरह मिक्स हो चुकी है। और अगर कोई गुठली रह जाती है तो आप उसे अच्छी तरह फोड़ दे, नहीं तो ये हमारे रसगुल्ले जो है वो अच्छी नहीं बनेगी। आप देख सकते हैं हमारे बैटर बिल्कुल तैयार है। अब हम उसे उतार लेंगे। चाशनी के लिए हम यहाँ पे एक कढ़ाई ले लेंगे और एक कटोरी चीनी ले लेंगे। उसी कटोरी से डेढ़ कटोरी पानी का इस्तेमाल करेंगे। अब हमें इसी में दो इलायची कूट कर डाल देनी है। आप चाहे तो इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब चीनी को अच्छी तरह पिघला लेना है। चीनी को हमें कोई तार उर की चाशनी वगैरह नहीं बनानी है। बस ये हमारी चीनी जो है अच्छी तरह पिघल जाए, उसके बाद में हमें चार मिनट तक चाशनी को पका लेना है। तो हमारी चाशनी जो है हल्का ऑयली टाइप की बन जाएगी, यानी चिपचिपा सा बन जाएगा। बस उसी टाइम गैस को ऑफ कर देनी है। तो चलिए इसे हम अच्छी तरह एक बार पका लेते हैं। इधर हमने सूजी को इस प्लेट में उतार लिया था। हमारे सूजी ठंड हो चुकी है, आप देख पा रहे हैं हम हाथों से छू पा रहे हैं। तो चलिए अब हाथों से हथेलियों की सहायता से सूजी को मसल लेंगे अच्छी तरह, जब तक कि ये डो ना बनने लगे। तो चलिए इसे हथेली की सहायता से अच्छी तरह मैश कर हमारे सूजी के डो बिल्कुल तैयार है। अब हम यहाँ पे हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और दोनों हाथों को अच्छी तरह मसल लेंगे। इस बड़ी लोई में से थोड़ी थोड़ी मात्रा में लोई ले लेंगे, जितने बड़े साइज़ का आप बनाना चाहते हैं उतने बड़ी साइज़ का, और इसे गोल आकार दे देंगे। मैंने यहाँ पे इतने बड़ी साइज़ का ले लिया। वैसे ये जो रसगुल्ले हैं जब हम चाशनी में पकाएंगे तो ये दुगुनी हो जाती है, यानी फूल जाती है।
हमारे बॉल बनकर बिल्कुल रेडी है। आप देख पा रहे होंगे बहुत ही बढ़िया तरीके से बन चुकी है, क्योंकि हमने जो नाप लिया था ये बिल्कुल परफेक्ट नाप है। एक कहीं से भी कटी फटी नहीं है, यानी कि कहीं से भी क्रैक नहीं हो रही है और नहीं कहीं से फटी है। तो चलिए इसी तरह सारे रसगुल्ले को बनाकर तैयार कर लेते हैं। हमने यहाँ पे सारे रसगुल्ले को बनाकर तैयार कर लिया है। इधर हमारी चाशनी भी बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम इसमें एक एक करके सारे रसगुल्ले को डाल देते हैं। सारे रसगुल्ले डल जाने के बाद में रसगुल्ले को 10 से 8 मिनट तक ढककर पकाएंगे ताकि हमारे रसगुल्ले अच्छी तरह फूल जाए। गैस को हमें लो टू मीडियम रखना है। 10 मिनट हो चुके हैं, एक बार ढक्कन को हटा लेते हैं। अब हमें यहाँ पे कोई छोटी एक चम्मच की सहायता से इस तरह गोल तरह से इस तरह से हिलाना है ताकि हमारे जो रसगुल्ले हैं ये फटे नहीं। इस तरह से घुमाने से रसगुल्ले में जो चमचे का वो निशान आ जाता है कई बार, वो नहीं आएंगे, इसीलिए इस तरह से घुमाना है। आप देख सकते हैं हमारे जो रसगुल्ले हैं ये पहले से काफ़ी बड़ी साइज में हो गई है, यानी दुगुनी हो गई है। नहीं, हमारे रसगुल्ले बिल्कुल तैयार है। तो चलिए अब हम इसे उतार कर परोस लेते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।